हलो दोस्तों मेरा नाम है आरवी आज इस वीडियो के इंदर में आप सभी के लिए लेकर आया हूँ ट्रूक की तरफ से दो बहुत ज़ादा बढ़िया इयरबर्ड्स जो अभी हाली में लॉंच हो गए तो इस वीडियो में इन दोनों इयरबर्ड्स की अनबॉक्सिंग करके आपको बताऊँगा इन दोनों में क्या क्या खूब या है क्या क्या कम या है और आपको इन दोनों में सा कौन सा खरीदना चाहिए आपके लिए कौन सा सबसे ज़ाद अच्छा रहेगा तो वीडियो का आप end तक देखते रहिएगा चली बात कर लेते हैं सबसे पहले fit pro power के बारे में दोस्तो इसका box आपको कुछ इस तरीके से मिल जाता है पीछी की तरफ ये सारी specifications दी गई है आप पढ़ सकते हैं Bluetooth 5 का support इसके अंदर आपको दिया गया है और charging time भी इसका काफी कम है सिर्फ 27 मिनट चली करते हैं इसके unboxing देखते हैं इसके साथ आपको क्या के दिया गया है तो जैसे ही आप unbox करते हैं आपको कुछ इस तरीके से रखे वे मिल जाते हैं कुछ user manual सबसे पहले इसके बाद इसकी काफी अच्छी खूबी है इसके साथ आपको type C cable दी गई है तो ये चीज़ इसमें काफी अच्छी है आपको type C cable का support मिल जाता है अब चली बात कर लेते हैं ear birds के बारे में ear birds मिल जाते हैं आप इस तरीके से निकाल सकते हैं अब अच्छी चीज़ ये है इनके case के अंदर आपको magnetic effect मिल जाता है तो आप place करते हैं तो काफी easily ये connect हो जाते है case से quality इनकी काफी जादा premium है उपर की तरफ आपको buttons दिये गए हैं इसे के साथ दोस्तों इसके अंदर जो आपको case मिलता है उसकी काफी अच्छी खूबी ये है इसके अंदर आपको ये कुछ इस तरीक से digital display मिल जाती है जिससे आप charging percentage को भी चेक कर सकते हैं कि कितने ये charge हो गए तो ये खूबी इसकी मुझे बहुत ज़ाद अच्छी लगी एक और खूबी इसकी ये है इसके अंदर आपको headphone battery तो मिलती है 40 image की लेकिन इसके case की battery आपको दी गई है 2000 image की तो battery backup इसके अंदर आपको बहुत ज़ादा बढ़िया मिल जाता है case के अंदर आपको बहुत अच्छी battery दी गई है नीची की तरफ type c port है इस तरफ चलिए बात कर लेते हैं इसके rate के बारे में तो इसकी कीमत है 1300 रुपे दोस्तो rate के हिसाब से देखा जा तो ये आपको earbuds बहुत बढ़िया ही मिलते है सबसची इसकी build quality बहुत अच्छी है type c port दिया गया है इसकी साथ आपको earbuds की build quality बहुत अच्छी मिल जाती है matte finish में और battery बहुत अच्छी है इसके sound की quality भी बहुत अच्छी है चले बढ़ते हैं अगले earbuds की तरफ जो की है true fit buds तो दोस्तो इसका box आपको कुछ इस तरह की से मिल जाता है पीछी की तरफ ये सारी specifications दी गई है इसके अंदर भी आपको Bluetooth version 5 मिल जाता है charging time है देड़ घंटे के आसपास लेकिन इसकी कीमत है कम ये आपको मिल जाएगा सिर्फ 800 में headphone battery है 40 image की और इसके case की battery आपको मिलती है 500 image की अंदर box के अंदर कुछ user manual मिल जाते है इसके बाद मिल जाती है USB to micro USB cable इसके साथ आपको type C cable तो नहीं दी गई क्यूंकि कीमत कम है इसकी इसके साथ दोस्तों इसके अंदर आपको रखे वी मिल जाता है back side साथ आप देखेंगे तो नीची की तरफ आपको port दिया गया है बाकि दोस्तों इसकी जो build quality है वो आपको plastic की type के मिलती है इसका case आपको इस तरीके से open करते हैं तो आपको earbuds मिल जाते हैं कुछ इस तरीके से रखे हुए बाकि दोस्तों इसमें आपको magnetic effect नहीं मिलता तो इसमें आपको jack दिया गया है नीची की तरफ case में आपको earbuds को press करना होगा इसके अंदर लगा के इसके अंदर आपको earbuds का look कुछ इस तरीके से मिल जाता है इनकी भी build quality काफी अच्छी है उपर की तरफ आपको PC की तरफ मिल जाता है बटन बाकि ये plastic की टाइप की design में आते हैं तो इनकी कीमत भी कम है 800 रुपे उससाब से देखा जाए तो ये चीज़ इसके अंदर आपको फिर भी ठीक दी गई है sound की quality भी काफी अच्छी है जादा बढ़िया build quality आपको मिल जाती है truck fit pro power की तो दोस्तो अगर आपका budget कम है सिर्फ 800 तक का आप उससे उपर नहीं बढ़ सकते तो आप ये earbuds ले सकते हैं truck की तरफ से ये आपके लिए काफी अच्छी रहेंगे इनकी कीमत के हिसाब से इसके अंदर भी आपको features काफी बढ़िया ही दिये गए है अगर आप इन दोनों को खरीदना चाहते हैं तो मैंने description में नीचे link दिया है आप चेक कर लिएगा इसे के साथ दोस्तो आप comment करके जरूर बताईगा आपको इन दोनों में कौन से ज़्यादा पसंद आया ये चीज़ comment करके ज़रूर बताईगा मुझे personally और ज़्यादा better लगा fit pro power ही क्योंकि उसकी कीमत भी ज़्यादा है तो वो ज़्यादा better है वीडियो helpful लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा WhatsApp फेस्बुक पे मिलता है गली वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाबाई